नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Biology Booster में। और दोस्तों ये जो वीडियो है ये twelfth class biology, eleventh class biology और NEET स्टूडेंट सभी के लिए है, ठीक है। बेसिकली वो बच्चे जो neet 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं या वो बच्चे जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के साथ NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए वीडियो है। तो इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि neet 2024 एग्जाम की परफेक्ट स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए आपकी, ठीक है। तो परफेक्ट स्ट्रेटेजी इसमें मैं बताऊंगा, फालतू की बातें नहीं करूंगा, ज्ञानबाजी नहीं करूंगा, मेन जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो जो बच्चे इस चैनल पे नए हैं वो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए अगर वीडियो पसंद आया तो आपको, और अपने इसी तरीके के जो दूसरे फ्रेंड्स हैं जिनको प्रॉब्लम है या जिनको पता नहीं है neet exam में कैसे तैयारी करनी है, उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, ठीक है। अगर आपको Biology Booster के नोट्स चाहिए, biology के नोट्स चाहिए मेरे हैंड रिटन, तो आप Biology Booster app download कर सकते हैं। ऐप का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में गिवन है। इसके अलावा आप चैनल के अबाउट सेक्शन में जाके मेरा नंबर भी ले सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर, और व्हाट्सएप पे भी डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए टाइम को ख़राब ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और स्टार्टिंग में कह रहा हूं कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पूरा ढंग से आइडिया हो पाएगा कि एक्चुअल में ये एग्जाम है क्या, ठीक है। तो हमारा जो एग्जाम है वो है NEET, ठीक है। देखो बात करते हैं neet exam की। NEET, ठीक है, neet 2024 हमारा एग्जाम है, ठीक है, जिसके लिए हमें प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो जैसा कि हमेशा मैं एक बात कहता हूं, किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए तीन चीजें आपको दिमाग में रखनी है। तीन चीजें आपको दिमाग में क्या रखनी है बच्चों? सबसे पहली चीज आपको रखनी है दिमाग में, ठीक है, फील्ड। दूसरी चीज आपको दिमाग में रखनी है वेपन, और तीसरी चीज आपको दिमाग में रखनी है प्रैक्टिस, ठीक है। मुझे इस फील्ड में 10 से 12 साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, तो मैं अपने अनुभव से आपको एक चीज़ बता रहा हूँ। हिंदुस्तान का कोई भी एग्ज़ाम आप दें, भले वो NEET ही क्यों ना हो, आपको तीन चीज़ें आपको तैयार करनी है। सबसे पहली चीज़ फील्ड। फील्ड का मतलब क्या हुआ? युद्ध मैदान, युद्ध का क्षेत्र, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी लड़ाई कहाँ होने वाली है, ठीक है।
कुरुक्षेत्र में लड़ाई होने वाली है तो उसकी स्ट्रेटेजी अलग बनाएंगे आप, ठीक है। मान लीजिए किसी बर्फीले जगह पे लड़ाई होने वाली है तो उसकी स्ट्रेटेजी अलग होगी, किसी पानी वाले क्षेत्र में लड़ाई होने वाली है तो उस-, उसकी स्ट्रेटेजी अलग होगी, हवा में लड़ाई होने वाली है तो उसकी स्ट्रेटेजी अलग होगी, पानी में लड़ाई होने वाली है तो उसकी स्ट्रेटेजी अलग होगी। तो सबसे पहले आपको फील्ड का पता होना चाहिए कि आपकी लड़ाई होगी कहाँ। समझ पा रहे हैं मेरी बात? इसको रिलेट करूंगा आपके NEET से। कैसे रिलेट करूंगा देखो सुनो। फील्ड मतलब यहाँ पे हमारे एग्जाम में फील्ड का क्या मतलब है? आपके एग्जाम में फील्ड का ये मतलब है कि आपको जो है ये पता होना चाहिए कि आपका सिलेबस क्या है, ठीक है। मतलब आपका जो युद्ध क्षेत्र है ना पूरा, आपका जो युद्ध क्षेत्र है वो आपको पूरा पता होना चाहिए, उसमें ऐसा कोई भी कोना नहीं बचना चाहिए जिसके बारे में आपको आइडिया नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको सिलेबस जो है, ठीक है, सिलेबस डाउनलोड कीजिए, या तो एनटी वेबसाइट से, या मैंने भी एक वीडियो बनाया था सिलेबस पे जिसमें मैंने पूरा सिलेबस बताया है, तो वो सिलेबस आप निकालिए, अपने कॉपी में पेस्ट कीजिए या जहां पढ़ते हैं वहां पेस्ट कीजिए, ठीक है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फील्ड क्या है। देखो कोई भी एग्जाम हो वो अपना एक सिलेबस जारी करता है, सिलेबस अपना निकालता है और उस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही वो क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो सिलेबस में जो चीज़ें हैं वही हमें पढ़नी है, सिलेबस से बाहर जो चीज़ें हैं वो हमें टच भी नहीं करनी है, क्योंकि हमारे पास एक ही साल है, हमारे पास इतना टाइम नहीं कि फालतू की चीज़ें हम पढ़ते रहें, ठीक है। बायोलॉजी तो बहुत बड़ी है, नेट जेआरएफ की भी बायोलॉजी होती है, पीएचडी की भी बायोलॉजी होती है, तो हम रिसर्च नहीं कर रहे हैं, हमें ये पता होना चाहिए कि हमें कौन सी बायोलॉजी पढ़नी है, ठीक है। तो आपका फील्ड आपको पता होना चाहिए बायोलॉजी में, केमिस्ट्री में, फिजिक्स में, यानी कि पूरा सिलेबस आपको परफेक्ट पता होना चाहिए कि इस सिलेबस है। यह है आपका युद्ध क्षेत्र यानी कि फील्ड, ठीक है। इसके बाद दूसरी चीज आपके वेपन। वेपन मतलब लड़ाई किससे हो रही है। अगर पौराणिक लोगों से लड़ाई हो रही है आप तो तीर कमान का इस्तेमाल करेंगे आप, ठीक है। अगर आपकी लड़ाई जो आधुनिक लोगों से हो रही है तो आप गन वगैरह का इस्तेमाल करेंगे, ए के फोर्टी सेवन वगैरह। अगर आपकी लड़ाई जो है, आ, और एडवांस लेवल पे हो रही है तो आप न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो आपको ये पता करना है कि आपके वेपन जो हैं, ठीक है, इस फील्ड के हिसाब से वेपन सही है कि नहीं है, ठीक है। वेपन का मतलब ये है कि हर चैप्टर जो है, ठीक है, यानी कि आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में जो भी चैप्टर हैं उस हर चैप्टर का आपको जो है पता होना चाहिए कि इस चैप्टर को कैसे सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, बायो का कौन सा चैप्टर है जो ज़्यादा वेटेज रखता है, बायो का कौन सा चैप्टर है जो कम वेटेज रखता है, बायो का जेनेटिक्स को कैसे पढ़ना है, ठीक है, इसके अलावा इकोलॉजी को कैसे पढ़ना है, इवोल्यूशन को कैसे पढ़ना है, ठीक है, रिप्रोडक्शन को कैसे पढ़ना है। तो हर चैप्टर में ट्रिक्स हैं, लर्निंग कर, लर्न करने के अलग-अलग मेथड्स हैं, मैंने अपने भी वीडियोस में बताए हैं काफ़ी सारे, तो उससे भी आप हेल्प ले सकते हैं। तो ये हैं आपके वेपन्स, यानी कि आपके पास सारे वेपन्स तैयार होने चाहिए इस लड़ाई के, ठीक है।
जहाँ पे जिस वेपन का यूज हो वही वेपन आपको इस्तेमाल करना है। सपोज सामने वाला आपसे हाथ पांव से लड़ रहा है, ठीक है, तो आप वहां पे मिसाइल तो छोड़ेंगे नहीं। क्यों नहीं छोड़ेंगे? क्योंकि जब हाथ पांव से आप उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं तो why you waste your missile, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको पता होना चाहिए कि किस चैप्टर में हमें कैसे सॉल्व करना है उसको, ठीक है। तो ये हैं आपके वेपन। ये कई सारे वेपन आपके तैयार होंगे, कई सारे वेपन आप तैयार कर रहे होंगे, पूरे साल में आपको वेपन्स रेडी कर लेना है सारे, ठीक है। तो आपको फील्ड पता है, आपको वेपन्स पता है। अब तीसरी चीज आती है लड़ाई, ठीक है। लड़ाई जब होगी तो वो लड़ाई बहुत फास्ट होगी बच्चों, ठीक है। आपको इतना मौका नहीं मिलेगा कि आप ये सोचें कि आपको आ, मतलब इतना मौका नहीं देगा सामने वाला कि आपको आ, कभी वो आपसे हाथ से लड़ेगा, कभी वो तलवार से लड़ेगा, कभी वो आ, कुछ और इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकता है, कुछ और आ, गन यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। हर चैप्टर पे आपकी इतनी तगड़ी प्रैक्टिस हो, इतने बार रिपीट करना है इसको, इतने बार प्रैक्टिस कर लेना है कि तुरंत, ठीक है। जैसे क्रिकेट में नहीं होता, बॉल आती है तो विद इन सेकंड्स, सचिन तेंदुलकर के पास विद इन सेकंड्स का टाइम होता है ये जज करने के लिए कि इसको ग्लैंस करना है कि स्ट्रेट खेलना है कि कवर्स के ऊपर से खेलना है, कैसे खेलना है, ठीक है। तो एग्जैक्ट वही कहानी आपकी है। फील्ड आपको पता है, सिलेबस सॉरी फील्ड मतलब सिलेबस आपको पता है, वेपन्स तैयार कर लिया आपने, लेकिन वेपन्स तैयार करने के बाद भी अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की तो आप लड़ाई नहीं जीत पाएंगे, क्योंकि सामने वाले की बहुत ज़्यादा स्पीड है और आपकी स्पीड बहुत स्लो है। स्पीड से मेरा मतलब है टाइम, जो आपको टाइम मिलेगा एग्जाम में तीन घंटे का टाइम मिलेगा और उसमें आपके पास 180 क्वेश्चन होंगे बच्चों, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट है, तो एक मिनट में अगर वो क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो ये आप लड़ाई नहीं जीत पाएंगे। तो अपना टाइमिंग आप कैसे स्पीड करेंगे? प्रैक्टिस से, एक ही तरीका है, प्रैक्टिस करो, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, ठीक है। कोई भी आपका केमिस्ट्री का कोई कंसेप्ट है, फिजिकल केमिस्ट्री है, या मैं आपका फिजिक्स का कोई कंसेप्ट है, काइनेमेटिक्स या कुछ भी कोई टॉपिक है पर्टिकुलर, तो उसमें आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। बायो में भी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि आप उसको जल्दी सॉल्व करें, ठीक है। एक मिनट से भी कम है एक्चुअल में आपके पास, क्योंकि आपको रिवाइज भी तो करना है एक बार, ठीक है। एक बार आप ये भी तो देखेंगे कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया लास्ट में, ठीक है। तो आपको एक मिनट से भी कम में उसको सॉल्व करना है, लगभग तीस सेकंड से चालीस या पैंतालीस सेकंड तक आपको उस क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है, ठीक है। क्लियर है बात? तो पहली बात तो ये हुई कि आपको ये तीन चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। क्लियर है बात, समझ गए? अब मैं आपको ये बताऊंगा कि ये NEET exam एक्चुअल में है क्या, कितनी सीट्स है, कितने कितने मतलब कट ऑफ आपको लानी है, कौन सी कैटेगरी में, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। क्लियर है ये बात?
अब सुनिए, अब ये जो neet exam होता है, हमारे टाइम में इसको AIPMT कहते थे और हमसे भी पहले इसको PMT कहते थे। PMT यानी कि प्री मेडिकल टेस्ट, ठीक है। AIPMT all India pre medical test और NEET का मतलब है national eligibility cum entrance test, ठीक है। तो अभी क्या हुआ दोस्तों, हमारे टाइम पे क्या होता था कि अलग-अलग कॉलेजेस अपने अलग सीट्स निकाला करते थे। जैसे कुछ कॉलेजेस हैं, एम्स हुआ, एम्स आपका जो, अ, संस्था है, या जिपमर है, या पीजीआई चंडीगढ़ है, एएफएमसी है, ठीक है, ये अलग-अलग अपनी सीट्स निकालते थे। स्टेट्स के कॉलेज अपनी अलग सीट्स निकालते थे और सीबीएसई पीएमटी यानी कि एआईपीएमटी अपनी अलग सीट्स निकालता था, ठीक है। तो इस हिसाब से अपनी सीट्स ये निकालते थे और उस हिसाब से एग्जाम में जो रैंक आपकी आ रही है उसके हिसाब से आपको कॉलेज मिलता था, ठीक है। NEET जब स्टार्ट हुआ था तो सारे कॉलेजेस को मर्ज कर दिया गया एक्सेप्ट टू कॉलेजेस, एम्स और जिपमर को अलग रखा गया था। एम्स जिपमर का अलग से एंट्रेंस होता था। इसके अलावा सारे इंडिया के कॉलेजेस, स्टेट और, अ, नेशनल लेवल जो कॉलेजेस हैं सबको मर्ज कर दिया गया और NEET में रैंक के हिसाब से आपको कॉलेजेस मिलते थे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि एम्स और जिपमर को भी मर्ज कर दिया गया, ठीक है। यानी अब हिंदुस्तान का कोई भी ऐसा मेडिकल कॉलेज नहीं है जो NEET के अन-, अंडर नहीं आता, भले वो गवर्नमेंट कॉलेज हो, प्राइवेट कॉलेज हो, ठीक है। समझ में आ रही है ये बात आपको? NEET में सारे गवर्नमेंट कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज आते हैं, एमबीबीएस के, बीडीएस के, आयुर्वेदा के, वेटनरी के, सबके, ठीक है। क्लियर है ये बात? अच्छा, इस एग्जाम में लगभग सीट है आपकी, लगभग पिछले 2023 जो अभी चल रहा है, इस ये जो एग्जाम होता है इसके अनुसार मैं डाटा बता रहा हूं आपको, ठीक है। तो लगभग आपके 77,000 सीट्स है, 77,000 जो है सीट्स हैं टोटल, ठीक है। इसमें से जो आपके गवर्नमेंट कॉलेज, ये गवर्नमेंट प्राइवेट दोनों इंक्लूडेड है, ठीक है। अब इसमें से जो गवर्नमेंट सीट्स हैं आपकी वो लगभग 45,000 के आसपास हैं। 45,000 जो सीट्स हैं वो गवर्नमेंट कॉलेजेस की हैं, गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है। अब इस गवर्नमेंट कॉलेज में सिर्फ एमबीबीएस के कॉलेज ही नहीं है, इसमें आपके बीडीएस, एमबीबीएस, आयुर्वेदा, अ, और, आ, सारे जो न-, न-, दो, जो दूसरे होते हैं मतलब वेटनरी वगैरह सब इंक्लूड हो गए, कुछ में नर्सिंग भी इंक्लूड है, ठीक है। तो ये सारे इसमें इंक्लूड है, यानी कि 45,000 गवर्नमेंट सीट्स हैं, ठीक है। अब क्या फर्क होता है गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज में, क्यों लोग गवर्नमेंट कॉलेज के लिए मरते हैं, प्राइवेट कॉलेज के लिए कम इंपॉर्टेंस क्यों देते हैं, ठीक है। देखो बच्चों, सबसे पहले आप ये समझिए, अगर आप एक नॉर्मल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, यानी कि आपका जो बैकग्राउंड है बहुत ज़्यादा रिच नहीं है, आपके पेरेंट्स या फाइनेंशियली बहुत अच्छे नहीं हैं आप, तो गवर्नमेंट कॉलेज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में आपकी फीस बहुत कम रहती है, उल्टा आपको स्टाइपेंड मिलता है, ठीक है।
कई सारे कॉलेजेस में। इसके अलावा आपकी फूड की फैसिलिटी अच्छी होती है और सबसे मेन बात, जो गवर्नमेंट कॉलेज की डिग्री होती है उसकी अपनी एक ऑथेंटिसिटी होती है, वैल्यू होती है, ठीक है, क्लियर ही बात। इसके अलावा प्राइवेट कॉलेज जो है उनमें उसमें फीस ज़्यादा होती है। मैं ये नहीं कह रहा कि प्राइवेट कॉलेज ख़राब है, लेकिन एज कंपेयर अगर हम करें तो प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस ज़्यादा है, कई जगह डोनेशन भी देनी पड़ती है, ठीक है। इसके अलावा प्राइवेट कॉलेजेस में आपको मतलब जो है सबसे मेन जो चीज़ है वो यह है कि डिग्री की ऑथेंटिसिटी थोड़ी कम है, ठीक है। सिंपल सी बात है, अगर आप एस एम एस जयपुर से डिग्री लेते हैं और आप राजस्थान से किसी राजस्थान के किसी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से डिग्री लेते हैं तो ज़्यादा वैल्यू एस एम एस की होगी, ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा लक्ष्य होना चाहिए कि हमें क्या चुनना है, गवर्नमेंट कॉलेज ही लेना है, ठीक है, क्लियर है बात, ठीक है। बात सिर्फ पैसों की भी नहीं है, मतलब ऐसा नहीं कि जो रिच बच्चे हैं वो प्राइवेट प्रेफर करें, रिच बच्चे भी गवर्नमेंट ही प्रेफर करें और प्रेफर करते भी हैं बच्चे, गवर्नमेंट कॉलेज में ही जाना पसंद करते हैं क्योंकि उसकी ऑथेंटिसिटी है उस डिग्री की। एमबीबीएस जब आप वहां से लोगे तो उसकी एक, एक मतलब ऑथेंटिसिटी है उस डिग्री की, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप इस बात को, ये है, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद मैं आपको ये बताता हूं कि ये एग्जाम जो है इसका, इसका तरीका क्या है, ठीक है। देखो सबसे पहली बात, <clears throat> इस एग्जाम में तीन सेक्शन है, ठीक है। एक तो है बायो, एक है केमिस्ट्री और एक है फिजिक्स, ठीक है। क्वेश्चंस कितने आते हैं इसके, इसके क्वेश्चंस आएंगे आपके 90 क्वेश्चंस, ठीक है। इसके क्वेश्चंस आएंगे 45 क्वेश्चंस और इसके क्वेश्चन आएंगे 45 क्वेश्चन, ठीक है। वन क्वेश्चन जो रहता है वो आपका 4 मार्क्स का रहता है, ठीक है। 4 मार्क्स का क्वेश्चन है और 1 मार्क्स नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, यानी 25% नेगेटिव मार्किंग है और आपको एक क्वेश्चन सही होता है तो 4 नंबर मिलते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम क्वेश्चन देखें तो टोटल क्वेश्चन हो जाते हैं आपके कितने, 180 क्वेश्चन हो जाते हैं। 180 इंटू 4 करें अगर हम तो कितना हुआ ये 720, 720 मार्क्स का ये पेपर है पूरा, ठीक है। 720 मार्क्स का ये पेपर है। ध्यान से समझना, जिन बच्चों को पता नहीं है इस वीडियो में आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि कैसे आपको तैयारी करनी है, ठीक है। देखो मेहनत सब करते हैं, ठीक है, मेहनत रिक्शा वाला भी करता है, मेहनत जो हमारे घर पे घर वगैरह बनाते हैं हमारे मिस्त्री वगैरह या जो भी कारपेंटर वगैरह होते हैं सब करते हैं। मेहनत सिर्फ मेहनत से काम नहीं होगा, मेहनत के साथ आपको सही डायरेक्शन भी चुननी पड़ेगी, ठीक है। तो इसलिए इसको ध्यान से समझिए आप, ठीक है। अब 720 जो है ना, 720, ठीक है, इसमें से कितने नंबर पे आपका सिलेक्शन होगा ये मैं आपको बताता हूं, ठीक है। 2023 के लेटेस्ट जो आंकड़े हैं उसके हिसाब से मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। देखो सबसे पहले बात बच्चों ये है <clears throat> कि 720 में अगर हम बात करें 720 में, ठीक है, तो इसमें अगर 715 से 720 के बीच आपके मार्क्स आते हैं, ठीक है, तो आपको मिलेगा एम्स।
एम्स, ठीक है, All India Institute of Medical Science Delhi centre, ठीक है, दिल्ली वाली जो बिल्डिंग है वो आपको मिलेगी। एम्स बहुत हो गए हैं आजकल, 19 एम्स हैं हमारे देश में और चार अभी बन रहे हैं, तो टोटल उन्नीस और चार के तेईस एम्स हो जाएँगे मतलब टोटल, ठीक है। सारे एम्स अपने आप में लाजवाब हैं, लेकिन दिल्ली वाला जो एम्स है वो सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त है, वहाँ आप सीट बनाते हैं तो एक अलग ही बात है, ठीक है। तो ये सबसे टॉप प्रायोरिटी होती है बच्चों की हमेशा, जो बहुत मेहनती हैं या मेरिट होल्डर्स हैं, ठीक है। 715 टू 720 के बीच अगर आप रैंक करते हैं, मतलब 715 से ऊपर आपकी रैंक जाती है तो आपको एम्स मिलेगा, ठीक है। इसके बाद अगर आपके रैंक जो है बच्चों वो 680, 680 से 715 के बीच जाती है तो आपको मिलता है M A M C, Maulana Azad medical college Delhi, ठीक है। फिर इसके बाद इससे थोड़ा कम करें, जैसे 650 से 680 के बीच करें तो फिर कई कॉलेज आते हैं जैसे सफदरजंग, वीएमएमसी बोलते हैं इसको, वीएमएमसी। कभी आप दिल्ली एम्स गए हो तो उसके सामने बिल्डिंग पड़ती है इसकी, ठीक है। ये इसके बाद जैसे 630 से 650 के बीच में आपका लाया करता है लेडी हार्डिंग। देखो state wise Lady Hardinge girls का कॉलेज है प्योरली, और इसमें एमबीबीएस के लिए बच्चे जाते हैं, ठीक है। तो ये दिल्ली के कॉलेजेस हैं, ठीक है, जो टॉप प्रायोरिटी पे आते हैं, ठीक है। देखो स्टेट वाइज मैं देख रहा था इसकी रैंकिंग, तो स्टेट वाइज सबसे ज्यादा जो मेरिट जाती है वो दिल्ली के कॉलेजेस की जाती है, ठीक है। उसके बाद फिर अलग-अलग कॉलेजेस के, जैसे राजस्थान के कॉलेजेस आपको लगभग 550 से ऊपर में, 550 से ऊपर अगर आप ला रहे हैं तो आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस MBBS सीट के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो अलग-अलग है स्टेट वाइज, यूपी में अलग है, यूपी में जैसे किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज है आपका लखनऊ में, तो अलग-अलग है सिस्टम, ठीक है। तो लगभग ये रैंकिंग, ये तो टॉप प्रायोरिटी की मैंने बात की, ठीक है। अब देखो डॉक्टर बनना ही अपने आप में एक बड़ी बात है यार, जरूरी नहीं है कि इनमें ही सिलेक्शन। देखो इनमें एक बात ध्यान देना, आईएएस का एग्जाम देते हैं बच्चे, ठीक है। तो आईएएस का एग्जाम ये सोच के थोड़ी देता है कोई कि नहीं मैं तो फर्स्ट ही आ जाऊँगा, क्या सोच के देते हैं कि मुझे अच्छी रैंक, मतलब मुझे आईएएस क्लियर करना है, ठीक है। तो आईएएस कितने बनते हैं टोटल, जो आपके यूपीएससी के सीट्स होती हैं नौ सौ हजार जो सीट्स हैं, उसमें से टॉप के जो डेढ़ सौ या दो सौ रहते हैं वो आईएएस बनते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें से लक है एक तरीके का, क्योंकि डेढ़ सौ जिस बच्चे की रैंक आ रही है, सौ जिस बच्चे की रैंक आ रही है और जिस बच्चे की फिफ्थ रैंक आ रही है, मेंटल लेवल में ज्यादा फर्क नहीं है, बस कुछ फैक्टर वेरी कर गए उस दिन, ठीक है। उस दिन जब वो पेपर देने गए तो हो सकता है उनका मूड थोड़ा ज्यादा अच्छा हो या थोड़ा अच्छे से अटेम्प्ट कर पाए वो पेपर को, या उनका सेट थोड़ा सा सिंपल आ गया, ठीक है।
थोड़ी बहुत चीजें मैटर करती है। तो आप कभी भी ये मत सोचना कि जैसे किसी बच्चे की 715 रैंक आ रही है और कोई बच्चा टॉपर है 720 में से 700 720 ले आया, ठीक है, शोएब आफ्ताब की तरह, ठीक है। तो ये नहीं है कि 715 वाले का आईक्यू नहीं है, वो सेम ही है लगभग, थोड़ी बहुत चीजें वेरी करी होंगी, ठीक है, क्लियर ये बात। तो कहना मैं ये चाह रहा हूं कि आपका लक्ष्य जो है एमबीबीएस सीट निकालना होना चाहिए, आपका लक्ष्य एम्स या ये कॉलेजेस नहीं होने चाहिए, ठीक है। देखो क्योंकि ये जो है बहुत मतलब ना इसमें थोड़ा बहुत आपका लक भी मैटर करेगा फ्रैंकली स्पीकिंग, ठीक है। तो हमारा लक्ष्य क्या होना चाहिए कि हमें ज्यादा से ज्यादा रैंक लानी है आ, नीट के एग्जाम में, ठीक है, ताकि हमें अच्छे से अच्छा कॉलेज मिले। अब फिर देखते हैं काउंसलिंग में कौन सा कॉलेज आपको मिलेगा, ठीक है, क्लियर ये बात। क्योंकि फिक्स आप इसको फोकस करके करेंगे ना तो हो सकता है आप नीचे नीचे आपकी रैंक आए तो फिर आप डिमोटिवेट हो जाएंगे, मेरी बात समझिए आप, ठीक है, क्लियर ये बात। अब देखो सबसे कमाल की बात यह है कि किस सीट पे, किस किस रैंक पे, मैं यहां लिखता हूं देखो, किस रैंक पे हमें एमबीबीएस एमबीबीएस गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है, यानी कितनी रैंक पे हमें एमबीबीएस का गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। तो इसका आंसर है 550 अबाव, 550 या 550 से ऊपर अगर आपके मार्क्स आते हैं 720 में से, तो आपको डेफिनेटली गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा एमबीबीएस सीट पे, ठीक है, क्लियर ये बात। इस एग्जाम के बारे में कुछ और बातें हैं। सबसे पहली बात, इस एग्जाम का जो क्वालिफाइंग है, सबसे पहले आप क्वालिफाई करोगे तभी आपको कोई कॉलेज मिलेगा। तो क्वालिफाइंग कुछ क्राइटेरिया रखा है इन्होंने, ठीक है। तो क्वालिफाइंग जो क्राइटेरिया है इसका वो लगभग 50% है जनरल कैटेगरी के लिए और 40% है आपके S T S C O B C के लिए और फिजिकल हैंडीकैप के लिए, ठीक है। तो 720 का 50% हुआ 360, यानी 360 मार्क्स हर बच्चे को लाने ही हैं, तब वो नीट क्वालिफाई कहलाएगा, ठीक है, समझना इस बात को, ठीक है। यानी 360 नंबर उसको लाने ही हैं तब जाके उसका नीट क्वालिफाई हुआ है। रैंक मिलना या फिर कॉलेज मिलना तो बात की बात है, 360 नंबर आपको लाने ही है, ठीक है। इसके बाद जितने नंबर आपके बढ़ते जाएंगे उसके हिसाब से आपको कॉलेज मिलेगा, ठीक है। 550 में आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिलता है जनरल कैटेगरी को। S T S C O B C में कई जगह 400 या 420 तक भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है, ठीक है। लेकिन मैं बात करूंगा जनरल कैटेगरी के हिसाब से, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई एस टी एस सी या ओबीसी का स्टूडेंट भी हो तो वो ये सोच के पढ़ाई करे कि मैं S T S C O B C का हूँ, रिजर्वेशन है तो मेरा आसानी से हो जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप खुद को जनरल मान के ही पढ़ाई कीजिए तो आपका टारगेट जो है अबाव फिफ्टी फाइव फिफ्टी होना ही चाहिए, ठीक है। अब देखिए अबाव फाइव फिफ्टी के लिए, अबाव 550 के लिए सबसे पहली बात यह है कि मान लो किसी किन्हीं दो बच्चों के मार्क्स सेम हैं, ठीक है। मान लो किसी बच्चे के मार्क्स हैं फाइव और 60 और दूसरे बच्चे के मार्क्स हैं 560 ठीक है। तो कैसे ये पता पड़ेगा कि किसको हम सीट दें और किसको नहीं दें, ठीक है। तो आपके जो नोटिफिकेशन है उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि ये लोग कुछ क्राइटेरिया इन्होंने फिक्स कर रखा है कि अगर दो बच्चों के मार्क्स क्लैश करते हैं तो सबसे पहले वो देखेंगे क्या कि इनके बायो में कितने मार्क्स हैं, ठीक है। अगर बायो में किसी के मार्क्स ज्यादा हैं तो उसको पहले वो प्रायोरिटी देंगे। मान लीजिए अगर बायो में भी मार्क्स सेम है तो फिर सेकंड नंबर पे देखेंगे केमिस्ट्री के मार्क्स, ठीक है। केमिस्ट्री के मार्क्स जिसके ज्यादा हैं उसको ही प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। तो ये कुछ तीन चार क्राइटेरिया हैं जिसके आधार पे इन्होंने बताया है, ठीक है। क्लियर है बात? तो यहाँ से हमें ये बात समझ में आती है कि biology is the most important subject of this exam, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि फिजिक्स केमिस्ट्री इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ये क्राइटेरिया के हिसाब से biology और केमिस्ट्री ज्यादा मायने रख रहा है, ठीक है। दूसरी बात यह भी है क्योंकि biology का वेटेज ज्यादा है, 360 मार्क्स का अकेला biology ही है, तो biology आपको अच्छा करना ही करना है। तीसरी बात, biology आपको इसलिए भी अच्छा करना है क्योंकि आगे एमबीबीएस में आप biology ही पढ़ेंगे पूरा, ठीक है। तो biology आपका सुपर स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है। biology ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें से 360 में से 360 बच्चे नंबर लाते हैं। अगर आप एम्स टारगेट कर रहे हो, कोई बच्चा एम्स टारगेट कर रहा है 715 से ऊपर, तो इसका ये मतलब है कि उसके बायो में 360 में से 360 आने ही चाहिए। केमिस्ट्री फिजिक्स में उसके लगभग कितने मार्क्स होने चाहिए? 200 मार्क्स। 200 मार्क्स लाने के लिए उसको मतलब उसका पूरा पेपर सही होना चाहिए, ठीक है। 200 नहीं, 200 नहीं, सॉरी, 340 मार्क्स होने चाहिए उसके फिजिक्स केमिस्ट्री में। इसका मतलब ये हुआ कि उसके फिजिक्स और केमिस्ट्री में, आ, जो है 45 का एक हुआ ना, 180 का फिजिक्स हो गया, 180 का केमिस्ट्री हो गया, तो 180 में से 170 उसके केमिस्ट्री में और 170 उसके फिजिक्स में होने चाहिए। यानी कि biology पूरी सही होनी चाहिए 360 में से 360। फिजिक्स और केमिस्ट्री में केवल वो दो क्वेश्चन गलत कर सकता है, इतनी उसके पास छूट है, फिजिक्स में दो, केमिस्ट्री में दो, बस। बाकी उसका पूरा पेपर सही होना चाहिए, तब जाके वो एम्स दिल्ली के लिए एलिजिबल बनता है, ठीक है। जनरल हम सिलेक्शन की बात करें तो 550 हम टारगेट करते हैं, 550, ठीक है, 550, 550 हम टारगेट करते हैं कि 550 पे आपको मेडिकल कॉलेज मिल रहा है एमबीबीएस सीट के साथ, ठीक है। तो इसमें जो मेरी स्ट्रेटेजी है बच्चों, मेरे चैनल पे जो मैं बताता हूं, biology बायो में 360 हम टारगेट करेंगे 360, ठीक है, 360 हम फिक्स टारगेट करेंगे, इसी तरीके से हम पढ़ाई करेंगे। अगर ह्यूमन एरर हो जाते हैं, कई बार ह्यूमन है, कुछ बार एरर हो जाते हैं, तो मान लीजिए कम से कम आप 340 पे भी अटकते हैं, 340 पे आप अटकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, ठीक है। फिजिक्स में मान लो आप 25 क्वेश्चन ही सही कर पाए 45 में से, ठीक है, और केमिस्ट्री में आप 25 क्वेश्चन ही सही कर पाए 45 में से, 50 क्वेश्चन ये हो गए, 50 क्वेश्चन आपने सही किए, एक क्वेश्चन 4 नंबर का, तो यहाँ पे आपको मिल गए 200 नंबर, मतलब 200 नंबर आपके फिजिक्स केमिस्ट्री में, और बायो में आए 340। इसको ऐड करो, ठीक है, इसको ऐड करते हैं तो ये बनता है 540, ठीक है, 540।
लगभग आप इसके आसपास पहुंच गए, ठीक है, 550 540 इसके आसपास आप पहुंच गए, मतलब आपको बड़े आराम से एमबीबीएस सीट मिल जाएगी गवर्नमेंट कॉलेज के साथ, ठीक है। क्लियर है बात? क्योंकि देखो मैं खुद biology स्टूडेंट रहा हूँ, फिजिक्स भी मैंने पढ़ी, केमिस्ट्री भी मैंने पढ़ी, तो एक बात मैं जानता हूँ कि जो देखो कुछ एक्सेप्शन होते हैं उनकी बात नहीं कर रहा, कुछ तो यूनिक होते हैं बिल्कुल 98 99% वाले, अपन सबको लेके चल रहे हैं, हर बच्चे को लेके चल रहे हैं, एक 70% वाले बच्चे को भी, 60 वाले को भी, एक 98 95% वाले को भी, ठीक है। तो कुछ बच्चे यूनिक होते हैं कि उसका मैथ्स भी स्ट्रांग होता है, बायो भी स्ट्रांग होता है, सभी स्ट्रांग होता है, लेकिन अमूमन ऐसा नहीं होता क्योंकि मैथ्स एक एनालिटिकल सब्जेक्ट है, बायो एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, ठीक है। तो बायो जिसका स्ट्रांग होता है उसका फिजिक्स, उसका मैथ्स थोड़ा कमजोर होता है, ठीक है। तो मैथ्स की ही बहन है फिजिक्स, तो फिजिक्स में भी थोड़ी दिक्कत आती है, ठीक है। क्लियर ये बात? तो बच्चों मैं आपको ये कह रहा हूं कि बायो आप बनाओ सुपर स्ट्रांग, कि बायो में कम से कम भी गए आप तो 340 आपके आएंगे, अपन तो 360 टारगेट करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप मात्र फिजिक्स में 25 क्वेश्चन भी सही करते हैं ना, यानी 50 में से 50 क्या सॉरी 45, 45 में से कितने सही करने हैं, बस आपको 25 सही करने हैं, ठीक है। और केमिस्ट्री में भी आपको 45 में से 25 सही करने हैं। इसके बाद आपके 200 नंबर यहाँ हो गए, 540 इतने हो गए, आपका धूमधाम से सिलेक्शन होगा, पहले ही साल में नीट एमबीबीएस सीट आपको मिलेगी, ठीक है। क्लियर है बात? तो आपको क्या करना है, मैं ये नहीं कह रहा फिजिक्स केमिस्ट्री ना पढ़ें, अपना बेस्ट पढ़ें फिजिक्स केमिस्ट्री। देखो बायो वाले जो बच्चे होते हैं बायो स्ट्रॉन्ग करें, सुपर स्ट्रॉन्ग, केमिस्ट्री थोड़ा आसान पड़ता है उन्हें, तो केमिस्ट्री भी अच्छा कर लें आप, ठीक है। फिजिक्स थोड़ा टफ लगता है तो फिजिक्स इतना तो आपको करना पड़ेगा कि 25 से 30 क्वेश्चन आप सही कर पाएं, ठीक है। क्लियर है बात? ये तीन सब्जेक्ट आपके इस तरीके से आप बना लें, आपका पहले ही साल में सिलेक्शन होगा, ठीक है। क्लियर है बात? तो biology के लिए मैं हूं, केमिस्ट्री और फिजिक्स के लिए आप पर्टिकुलर अपना मेंटर ढूंढिए जो भी आपको अच्छा लगता है, जिसका भी आपको समझ में आता है, और इस तरीके से आप तैयारी शुरू कीजिए। एग्जाम टफ है, दुनिया जानती है एग्जाम टफ है, इसको बार बार क्या बोलना, लेकिन मज़ा तो तभी है ना जब टफ चीज़ को निकालें, ठीक है। आसान चीज़ तो वैसे भी अच्छी नहीं होती, और आसान चीज़ तो आप बनने भी नहीं जा रहे, डॉक्टर बनने जा रहे हो आप। डॉक्टर मतलब सबसे ज़्यादा सम्मान दिया जाता है आपको, एक बॉडी मतलब एक शरीर, एक लिविंग इंसान को ट्रीट करना है, ऐसे गड़बड़ करोगे, पढ़ाई अच्छी नहीं करोगे तो मार दोगे आप तो उसे, ठीक है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट और डिसेंसी के साथ पढ़ाई करें, बहुत मेहनत करें, और कहीं भी अटकते हैं तो अपने जो पर्टिकुलर टीचर हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के, उनसे हेल्प लीजिए, ठीक है। क्लियर ये बात? तो इस एग्जाम, इस वीडियो में होप मैंने आपको इस एग्ज़ाम का पूरा एक प्रोसेस, पूरा एक क्राइटेरिया समझा दिया कि एग्ज़ाम है क्या, किस तरीके से आपको लेना है इस एग्ज़ाम को, ताकि आप पहले ही अटेम्प्ट में इसको क्लियर कर पाएँ, ठीक है। क्लियर ये बात? चलिए, thank you so much, love you all.